रैदास जी ने अपने एक दोहे में कहा है और अभी सिवराज जी ने उसका उलेग भी किया ऐसा चाहू राज में ऐसा चाहू राज में जहां मिलेई सबन को अन छोट बड़ों सब संबसें रैदास रहे प्रसंद यानि समाज ऐसा होना चाहिए जिसमें कोई भी भूखा न रहे छोटा बड़ा इसे उपर उठकर सब लोग मिलकर साथ रहे आज आज़ादी के अमरित काल्ब है हम देश को गरीबी और भूख से मुक्त करने के लिए प्रयास कर रहे है आपने देखा है कोरोना की इतनी बड़ी महमारी आई पूरी दुनिया की व्यवस्ताएं चर्मरा गई ठप पड़ गई भारत के गरीब तबके के लिए बलीत आदिवासी के लिए हर कोई आशंका जता रहा था कहा जा रहा था कि सौ साल बाद इतनी बड़ी आपदाई है समाज का ये तबका कैसे रह पाएगा लिए तब मैंने ये ताय किया कि चाहे जो हो जाएं मैं मेरे गरीब भाई बहन को खाली पेट सोने नहीं दूंगा दोस्तों मैं बली भाती जानता हूँ कि भूखे रहने की तकलीव क्या होती है मैं जानता हूँ कि गरीब का स्वाभिमान क्या होता है मैं तो आपके ही परिवार का सद़ से हूँ आपका सुकुदुख समाजना मुझे किताबे नहीं दूननी पड़ती इसलिए ही हमने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना शुरू की 80 करोड से जादा लोगों को मुप्त राशन सुनुशित किया और आज देखिए हमारे इन प्रयासों की तारीब पूरी दुनिया में हो रही है साथियों आज देश गरीब कल्यान की जितनी भी बड़ी योजना चला रहा है उसका सबसे बड़ा लाप बलीत पिछडा आदिवासी समाज को ही हो रहा है